तो देखिए, मेथी के soft soft parathe बनकर रेडी है। ये मार्केट के सॉफ्ट पराठे जैसे ही बनते हैं, पर हम इसके अंदर कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करने वाले हैं, जिसकी वजह से ये उससे भी टेस्टी लगेंगे और काफ़ी लंबे समय तक हमें इसे स्टोर करके रख सकते हैं। Methi ka Paratha या थेपला बनाने के लिए मैं ले रही हूँ दो कप इतना गेहूँ का आटा। दो कप गेहूँ के आटे के लिए मैं लूँगी एक चौथाई कप इतना बेसन। तो उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अदरक, लहसुन, धनिया और हरी मिर्च का दरदरा पिसा हुआ पेस्ट। तो ये हमें दो चम्मच लेना है। हरी मिर्च मैंने इसमें चार ली है, पाँच से छः मैंने लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। और साथ ही डाला इसमें आधा चम्मच इतनी चीनी, लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ आधा चम्मच, डेढ़ चम्मच हमें लेना है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमें ज़्यादा लेना है। उसी के साथ ले रही हूँ मैं तिल और साथ ही हम इसमें डालेंगे मसाला। तो ये मसाला मैंने बनाकर रखा है पराठों के लिए। तो इस मसाले की रेसिपी आप इसी वीडियो के अंदर आखिर में देख सकते हो। तो देखिए, और साथ ही डाल रही हूँ मैं इसमें स्वादानुसार नमक और दही लिया है मैंने एक चौथाई चम्मच। नमक मैंने दो चम्मच के करीब लिया है। तो अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से मैं चम्मच की सहायता से मिक्स कर ली हूँ, पर इसे हमें हाथों से अच्छे से मिक्स करते हुए मिलाना है। और उसी के साथ ले रही हूँ मैं कटा हुआ मेथी। तो मेथी मैंने एक बंच लिया है और उसे अच्छे से धोकर रख लिया था, जिससे उसका पानी निकल गया है और उसके बाद इसे बिल्कुल बारीक मैंने कट कर लिया है। Methi ke parathe के लिए आटा लगाने के लिए हमें गुनगुना पानी इस्तेमाल करना है, जिससे पराठे बहुत बढ़िया बनते हैं। तो देखिए, इस तरह से मैंने मेथी इसे मिक्स कर ली है और हम इसका डो बना लेंगे। तो डो हमें रोटी के लिए हम जिस तरह से आटा गूंथते हैं उसी तरह से डो हमें बनाना है। तो बिल्कुल सॉफ्ट बनना चाहिए डो, इस तरह से हमें बनाना है। तो देखिए, मैं इसमें पानी मिक्स कर कर इसका मैंने डो बना लिया है और इसमें डाल रही हूँ तेल और इसे हम अच्छे से चिकना कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप, मैंने डो इस तरह से बनाया है, इतना सॉफ्ट रहना चाहिए। तो इसे हम ढककर अब पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देंगे, जिससे ये सेट हो जाएगा। तो देखिए, पंद्रह मिनट हो चुके हैं और डो अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पराठे बनाने से पहले हम डो को चिकना कर लेंगे तेल का हाथ लेकर। और साथ ही मैंने आटे को भी ले लिया है, क्योंकि हम आटा लगाकर पराठे बनाएंगे। तो देखिए, डो को हम चिकना कर लेंगे और इसके हम लोइयाँ तोड़ लेंगे।
तो मैं अब लोइयाँ तोड़ लूँगी। तो देखिए, Methi ke parathe हमें बिल्कुल पतले बेलना है, तो उसी के हिसाब से हम लोइयाँ तोड़ लेंगे। मैं बड़े साइज़ में पराठे बना रही हूँ तो मैं बड़ी लोइयाँ तोड़ रही हूँ। तो देखिए, इस तरह से मैं तोड़ रही हूँ, पर अगर आपको छोटे साइज़ में बनाना है तो आप थोड़ी कम लोइयाँ तोड़ लिए। एक बड़े नींबू के साइज़ की इतनी मैंने लोइयाँ तोड़ ली है। तो इसी तरह से हम सभी लोइयाँ तोड़कर रख लेंगे और इस पर हम आटा छिड़क लेंगे इस तरह से। तो देखिए, आटा मैंने लोई को लगा लिया है। अब हम पराठा बेलना स्टार्ट करते हैं। तो पराठा हमें बिल्कुल पतला बेलना है। इस तरह से हम अगर पराठे बनाते हैं तो ये बहुत बढ़िया लगता है, क्योंकि हमने इसे बहुत ही पतला बेला है और ये खाने के बाद ये बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। इसे हम दो से तीन दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं और ये काफ़ी लंबे समय तक सॉफ्ट बने रहते हैं। तो देखिए, इतना पतला मैंने बेल लिया है। तो अब हम इसे सेक लेंगे। तो देखिए, तवे को हमें पूरी तरह से गर्म कर लेना है और गर्मा गर्म तवे पर इसे पलटते हुए सेकना है। तो डालने के बाद इसे हमें तुरंत ही पलटना है। देखिए, इस तरह से हम एक साथ सभी पराठे बनाकर रख सकते हैं और इसे हम एक साथ में सेक सकते हैं इस तरह से। तो देखिए, एक पराठे को सेकने के लिए हमें आधा मिनट भी नहीं लगेगा। इसे तुरंत ही पलटते हुए हमें सेकना है। इसे दबाते हुए या बहुत समय तक हमें क्रिस्प नहीं करना है। इस तरह से बना हुआ पराठा बहुत ही सॉफ्ट लगता है अंदर से। पराठा हम ज़्यादा समय के लिए और लो फ्लेम पर इस तरह से सीखते हैं तो इसमें का पानी पूरी तरह से सूख जाता है और पराठा इतना अच्छा नहीं लगता। इसीलिए हमें फुल फ्लेम पर इसे पलटते हुए सेकना है। तो आप देख सकते हैं मैं तुरंत ही इसे पलट रही हूँ और इसे मैंने आधा मिनट के लिए कुक कर लिया है, क्योंकि हमने पतले पतले बेले हैं पराठे तो इसे कुक होने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो देखिए इस तरह से डालने के बाद हमें तुरंत ही पलटना है और इसे एक साइड से आधा चम्मच तेल लगाना है और दूसरे साइड से आधा चम्मच तेल लगाना है, क्योंकि इसे तेल भी बहुत ही कम लगता है। देखिए तो देखिए पराठे बनकर रेडी है। दो कप गेहूं का आटा और आधा कप बेसन के अंदर हमने सत्रह पराठे बनाकर रेडी कर लिए हैं। इस पराठे को हम तिल की चटनी या मूंगफली की चटनी या रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। तो देखिए कितने soft parathe बनकर हमारे रेडी है, आप देख सकते हो। और इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। पराठे हमारे बनकर रेडी है। तो पराठे के अंदर हमने जो मसाला ऐड किया था तो उसकी रेसिपी देख लेते हैं। मसाला बनाने के लिए मैं ले रही हूँ धनिया एक चम्मच, तो ये मेरे पास दरदरी पिसी हुई थी तो वही ले रही हूँ मैं। साथ ही ले रही हूँ एक चम्मच सौंफ, उसी के साथ हम लेंगे आधा चम्मच जीरा, और साथ ही मैं इसमें ले रही हूँ एक चम्मच तिल। तो ये मैंने भून कर तिल रखे थे, वही ले रही हूँ। तिल से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पराठों में। और साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच इतनी कसूरी मेथी। तो देखिए, इस सभी को हमने डाल दिया है। तो अब हम इसे दरदरा पीस लेंगे। तो दरदरा पीस कर मैंने रेडी कर लिया है। तो मसाला हमारा बनकर रेडी है। इस मसाले से पराठे बहुत बढ़िया बनते हैं। पराठे की रेसिपी आप देख चुके हैं तो आप भी बनाकर देखिए और आपको कैसे लगे ये ज़रूर बताइएगा। इस मसाले में और मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इतना हींग। तो देखिए, इस मसाले को हम ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर भी रख सकते हैं। इस मसाले में हम पराठे, पूरियाँ बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। और अगर आपने मेरा चैनल पहले से सब्सक्राइब किया है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से हम मिलेंगे और एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.